अब समझ आ रहा है, शौचालय और स्नानघर निवास स्थान से बाहर होते थे। क्यों बाल कटवाने के बाद या किसी के दाह संस्कार से वापस घर आने पर बाहर ही स्नान करना होता था, बिना किसी व्यक्ति या सामान को हाथ लगाए हुए। क्यों पैरों की चप्पल या जूते घर से बाहर उतारे जाते थे, घर के अंदर लेना निषेध था। क्यों घर के बाहर पानी रखा जाता था और कहीं से भी घर वापस आने पर हाथ पैर धोने के बाद अंदर प्रवेश मिलता था। क्यों जन्म या मृत्यु के बाद घर वालों को दस या तेरह दिनों तक सामाजिक कार्यों से दूर रहना होता था। क्यों किसी घर में मृत्यु होने पर भोजन नहीं बनता था। क्यों मृत व्यक्ति और दाह संस्कार करने वाले व्यक्ति के वस्त्र शमशान में त्याग देना पड़ता था। क्यों भोजन बनाने से पहले स्नान करना जरूरी था और कोसे के गीले कपड़े पहने जाते थे। क्यों स्नान के पश्चात किसी अशुद्ध वस्तु या व्यक्ति के संपर्क से बचा जाता था। क्यों प्रातःकाल स्नान कर घर में अगरबत्ती, कपूर, धूप एवं घंटी और शंख बजाकर पूजा की जाती थी। हमने अपने पूर्वजों द्वारा स्थापित नियमों को ढकोसला समझ लिया, छोड़, समझ छोड़ दिया और पश्चिम को का अंधा अनुसरण करने लगे। आज कोरोना वायरस ने हमें फिर से अपने संस्कारों की याद दिला दी है, उनका महत्व बताया है। हिंदू धर्म, ज्ञान और परंपरा हमेशा से समृद्ध रही है। आज वक्त है अपनी आँखों पर पड़ी धूल झाड़ने और ये उच्च संस्कार अपने परिवार और बच्चों को देने की। आपको ये बातें कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ और चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.